यहां पर देखिए सब्सक्राइब को लाल बटन है, बेल आइकन भी प्लीज प्रेस कर दीजेगा ताकि आपको नई वीडियो को सूचना मिलती रहें और आज हम जिस स्टॉक या जिस कंपोनी के बारे में बात करेंगे केमिकल की जबर्दस्ट कंपोनी है और मैं तो यही कहूँगा कि हमारे जो खुदरा ग्रहक हैं, जो निवेशक हैं लंबे समय के उनके दिमाग में एक मित है वो एक गलत फहिमी है कि हमें छोटी प्राइस का स्टॉक लेने से ही हमें वो मल्टी बैगर हो जाएगा और हमें जबर्दस्त कमाई होगी जबकि ऐसा कुछ नहीं है कमपनी की वैल्यू के हिसाब से हमें स्टॉक प्राइस चूज करनी चाहिए कि क्या कमपनी वो कमा रही है तभी हम पैसे बना पाएंगे अगर कमपनी कमा रही है हमारे पैसे पे रिटर्न ऑन इक्विटी अच्छी है तो प्रीमियम बढ़ता जाएगा हमें उतना इलाप मिलता जाएगा भली चाहिए छोटी प्राइस का पैनी स्टॉक क्यों नहों दस रुपए का पांच रुपए का एक रुपए का अगर वो कमा नहीं पा रहा है तो कोई मतलब नहीं है उसको लेने से तो आज हम इस कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं विनाथी ओर्गैनिक्स लेमेटेड केमिकल्स की कंपनी है सेक्टर केमिकल का है और 20 जून 2019 बारा बच के तीन मिनट हैं बीएसी पे इसका 2125 रुपए भावावथ 2125 और 52 वीक लो था 910 और हाई इसने बनाया 2218 का हाई के आसपास है तो समझेए कि कितना लो से हाई पे हैं डवली कर दिया है बेसिक चीज़ें देख लेते हैं फिर में इसके कंपनी के बारे में बात करते हैं कि वैलवेशन के बारे में क्वालिटी के बारे में मार्केट कैप्टल जो वरतमान समय में दिखा रहा है 10,896 क्रोड का रणिंग पर शेयर है 54.97 पी है 38.57 की और इंडस्ट्री पी है 28.36 की बुक वैल्यू है 204 प्राइस टुबुक है 10.37 और फेस वैल्यू भी रह गए यह दो की डिलिवरी जबरदस्त दिख रही हैं यहाँ पेक good quality का जो इनको प्रमाण मिला है जिस साबसे इनका management है जिस साबसे इनकी growth है company की और जिस साबसे इनका capital structure है good quality company basis long term financial performances size ranks 4th out of 136 companies है chemical sector की उनमें से इसको चौथी नंबर के position का दर्जा हासिल है हम sales growth देखते हैं तो 9.92% का EBIT growth है 24.64 की और place shares देखे 0 है करजा बिलकुल भी नहीं है net debt equity negative net debt है और ROC है 35.92 का एक शांदार है return on equity है 23.38% की जबर्दस्त है और अगर हम valuation देखते हैं यहाँ पर तो obviously very expensive दिखा रहा है कैसे दिखा रहा है कि 886 रुपए के उपर जो भी price है वो महंगा है जिससाब से इनकी price to earning जिससाब से कंपनी की P ratio है उससाब से जब earning compare की गई तो यहाँ पर valuation में expensive दिखा रहा है लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि नीचे के level पर अभी मिलना इसका मुश्किल भी है इस तरीके से अगर हम आगे बढ़ें तो हम पहले return देख लेते हैं ऐसे कौन सी बैंक है ऐसे कौन से पैसे बनाने की machine है जो आपके एक लाग को सी लाग बना दे मात्र दस सालों में मतलब कुछ ही दूरी पे हैं आप करोड़ रुपए की अगर दो लाख लगाए होते तो आपका सोचिए कितना देखर करोड़ के आसपास हो जाता तो इस तरीके से अगर आप अच्छी कंपनियों में इन्वेस्ट करते हैं जो सेक्टर हो है त्पास हमारी इंडिया जो अभिझा है डेवलपीं कांट्री ह ok अपjutर कर। इनडिया में लाभ एसलिए मिल रहा है क्योंकि जो चैना की जो भोलूशन के वजह से बहुत shift कर दी गई बंद कर दी गई और नई जो वहां कंपनियां टीट व Voilà हैं कि उनको बड़ी मशक्कते करनी पड़े हैं क्योंकि पॉलूशन को लेके वोलो बहुत अलर्ट हो गए रही बात इंडिया की इंडिया में भी देखे जितने भी हमारी कुछ टॉप की कंपनीज हैं तो मुसलिव जो केमिकल का जो लिक्विड होता है वो ताक किसी नदियों में या फिर कहीं ऐसी जगा ना हो तो इस वज़े से ज्यादा तर कंपनीया अलर्ट है कि उनका जो 60, 70, 80% है वो जबरदस्त ऐसा होता है कि वो मतलब होता ही नहीं, वो निकलता ही नहीं, वो निकल नहीं नहीं गते हैं इस प्रकार से उनकी factories, उनके manufacturing plants हैं कि जिससे pollution को ध्यान म कadı, पांच सालो में 580% की रिटन है, चार सालो में 296, तीन सालो में 312% की, दो सालों में 113' की रिटन हैं एक साल में 118' की रिटन है, ये तेलbilir में 29 परसंट की रिटन है, 600 मं Taylor 28% की रिटन्स है, 3 months में 30% की आसपास की रिटन, 1 month में 13 और 1 week में 6 और 1 day में 0.89% के return है, मतलब किसी भी दिन आपको यहां पे loss में, जब भी पैसे आपने इन्वेस्ट किये इस company में, आपको हमेशा return ही मिला है, अब चाहे आतुल industry हो, चाहे बिनाती आओगे निक्स हो, चाहे आरती industry हो, ऐसी कई और दिगज कमपनिया हैं, ये भी कमपनिया एक जमाने में छो videos भी बनाया हैं, जो chemicals related है, इनका website क्या है कि इंडिया में भी इतनी खपत है, इतनी मांग है, इतनी demand है, प्लस इनके worldwide भी clients हैं, जिनको ये export करते हैं, basic तोर पे अगर हम कुछ जानना चाहें तो यहां पे इसकी website पे हम लोग है, established in 1989, Vinati Organics Limited is a specialty chemicals company, focusing on manufacturing specialty chemicals and organics intermediaries, we combine innovation with chemistry to deliver value-added products to our customers, we follow the highest quality standards and our products meet diverse customer expectations, अगर हम देखते हैं, बहुत सारे यह देखे, we are world leaders in two of main products, is butyle, benzeny and to acrylamido 2, मैं थाइल प्रपोने, अगर मैं सही पॉला रहा हूं तो माफ करियेगा, और we are present in over 22 countries worldwide, 22 countries में फिलाल इनका, दुनिया भर में जो है, export करती है, expansion है and export products to customers across the US, Europe and Asia, products में अगर हम जानना चाहें तो, यहां पे चलते हैं, यह देखे, beauty of phenols, specialty monomers, specialty aromatics, other specialty products, तो बहुत सारे कई सो products हैं, और तो एक बहतरी इन company हैं, अब हम चलते हैं इसके fundamental देखते हैं, किस प्रकार के इनके financial रहे हैं, हाँ, अगर हम December 18 से March 19 यानि quarter 4 के results देखते हैं, तो net sales जहां December 18 में थी 303 करोड के आसपास, वही March 19 में हो गई 296 करोड, यानि 2.13% के downside हैं, लेकिन net profit में जहां December 18 में थी 70 करोड के आसपास, वही March 19 में हो गई 82 करोड से ज्यादा की, जो कि 16.76% की upside हैं, और margin में भी देखें यहाँ पर 5.26% upside हैं, और वहीं अगर हम देखें, year on year, तो अगर हम year on year पर चलते हैं, तो March 18 में, जो net sales से 212 की, वहीं हो गई March 19 में 296 करोड की, यानि की 39.51% की upside है, और net profit में भी यहाँ जहाँ 51 करोड की की आसपास थी, वही March 19 में हो गई 82 करोड यानि 58% यानि 59% की आसपास upside है, और margin में भी यहाँ पे 9.83% यानि 10% की आसपास की upside है, year on जबरदस्त और quarter के भी अच्छे हैं फोड़नेट सल्समें टाओं हो तो बड़ी कमपनिया हैं, और share holding pattern में अगर हम चलते हैं, तो promoters के पास जबरदस holding हैं, 74.01% और कोई भी share गरीवी नहीं हम पहले ही देख चुके mutual funds के 13 schemes हैं, FIIs 64 हैं, और individuals हम आप जैसे लोग हैं, 12% के आसपास, FIIs ने अपनी holding थोड़ी सी increase भी की हुई है, तो कहने का total यही मतलब था कि अच्छी कमपनियों में अगर दोस्तों, अगर आप लोग पैसा डालते हैं, विशेश कर chemicals related, क्योंकि इनकी demand बहुत ज़्यादा है, चाय वो tire बनाने वाले chemicals, चाय पेंट बनाने वाले chemicals, चाय वो खाने पीने बनाने वाले, चाय दवाओं में स्तेमार होने वाले chemicals हो, सारी कमपनियां इस प्रकार के अलगर और कुछ कमपनी अपनी अपनी specialty होती है अपनी chemicals बनाने में उनकी महारत हासिल होती है तो 1989 से काम कर रही private house है और dividend paying stock है बाकी अब सब चीज़ हम बताई चुके हैं तो आज मुझे इस बहतरीन company के बारे में जानकारी देना था advisor से आख खुद के study भी जरूर आप करें thank you for watching this video